नमस्कार, स्वागत है आपका yogita online classes में। मैं हूं श्रवण कुमार सागर। आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर के आए हैं Bihar board class ninth history chapter one के सभी प्रश्नों का आंसर। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो आपका पहला इकाई में है Bhogolik Khojen. तो इसमें जितने भी प्रश्न है उसका उत्तर इसमें हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं इसमें कौन-कौन से प्रश्न है और इसका सही उत्तर क्या होगा। अगर आप class 9th में हैं और एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ज़रूर आपके लिए यह वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। इसीलिए इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। और यहाँ से देखिए प्रश्न शुरू होता है। तो सबसे पहले वस्तुनिष्ठ प्रश्न दिया गया है, तो पहले इसका उत्तर देखते हैं। पहला प्रश्न है, वास्को डी गामा कहाँ का यात्री था? ऑप्शन में दिया गया है स्पेन, पुर्तगाल, इंग्लैंड, अमेरिका। तो इसका सही उत्तर क्या है? पुर्तगाल। वास्को डी गामा एक पुर्तगाली नाविक था, तो इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ख। दूसरा प्रश्न है, यूरोप वासियों ने दिशा सूचक यंत्र का प्रयोग किनसे सीखा? तो ऑप्शन में दिया गया है भारत से, रोम से, अरबों से, चीन से। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अरबों से। ग ऑप्शन सही है। तीसरा प्रश्न लेते हैं, उत्तम आशा अंतरीप की खोज किसने की? ऑप्शन में दिया है Columbus, Vasco da Gama, Magellan, Diaz, Bartholomew. तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन घ, डियाज बार्थोलोमियो। अगला प्रश्न है, अमेरिका की खोज किस वर्ष की गई? चौदह सौ तिरपन, चौदह सौ बिरानवे, चौदह सौ अंठानवे, पंद्रह सौ उन्नीस। तो सही उत्तर क्या होगा इसका? चौदह सौ बिरानवे ईस्वी में। ये प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है परीक्षा के दृष्टिकोण से, तो आप निश्चित रूप से इन्हें याद रखें। अगला प्रश्न लेते हैं, कस्तुनतुनिया का पतन किस वर्ष हुआ? ऑप्शन में है चौदह सौ बीस, चौदह सौ तिरपन, पंद्रह सौ दस, चौदह सौ अंठानवे। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चौदह सौ बीस, पहला ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, विश्व का चक्कर किस यात्री ने सर्वप्रथम लगाया? ऑप्शन है Magellan, Captain Cook, Vasco da Gama, Marco Polo. तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा हमारा? मैगलेन, पहला ऑप्शन सही है। चलते हैं अब दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न में सही और गलत का पता हमें लगाना है, कौन सही है कौन गलत है। तो चलते हैं अगले प्रश्न पे, देखते हैं इसमें कौन सही है कौन गलत है। तो यहाँ पहला प्रश्न पूछा गया है, भारत के मूल निवासियों को रेड इंडियन कहा जाता है। यह क्या है? गलत है।
उत्मासा अंतरीप की खोज ने भारत तक पहुंचने का मार्ग प्रशस्त किया। तो ये क्या है? बिल्कुल सही है। भारत अटलांटिक महासागर के पूर्वी तट पर है। तो यह क्या है? गलत उत्तर है, ये गलत लाइन है तो इसमें गलत लिखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। चौथा प्रश्न है यहाँ पे, मार्को पोलो ने भारत की खोज की। यह क्या है? गलत है। यरूशलेम वर्तमान इजराइल में है, यह क्या हो जाएगा? सही है। यरूशलेम वर्तमान इजराइल में, ये सही है। अगला है, लिस्बन दास व्यापार का बहुत बड़ा केंद्र था, ये भी सही है। अमेरिगो ने नई दुनिया को विस्तार से खोजा, तो ये भी सही है। अब आते हैं तीसरे प्रश्न पे, इसमें पूछा गया है एक वाक्य में निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। अब यहाँ जो प्रश्न है उसका उत्तर हमें एक वाक्य में देना है, तो चलिए देखते हैं। प्रश्न है, भारत आने में किस भारतीय व्यापारी ने वास्को डी गामा की मदद की? तो इसका सही उत्तर होगा अब्दुल मजीद ने। क्या हो जाएगा? अब्दुल मजीद। ठीक है, इस तरह से आपको लिखना है, अब्दुल मजीद ने ये मदद किया था। अगला है, न्यू फाउंडलैंड का पता किसने लगाया? तो इसका सही उत्तर है सर जॉन, सर जॉन और इसमें एक और थे इसके साथ ही, इसका नाम है सेबास्टीन, सेबास्टीन। तो ये दो व्यक्ति थे जिन्होंने न्यू फाउंडलैंड का पता लगाया। तीसरा प्रश्न है, यूरोपियों द्वारा निर्मित तेज चलने वाले जहाज को कहा जाता था? तो इसको बोलते थे कैरावल। क्या बोला जाता था इसको? कैरावल बोला जाता था। चौथा प्रश्न है, दक्षिण अफ्रीका का दक्षिणतम बिंदु कौन सा स्थल है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उत्मासा अंतरीप। इसका सही उत्तर हो जाएगा उत्मासा अंतरीप। ग्यारहवीं एवं बारहवीं शताब्दी में ईसाई एवं मुसलमानों के बीच धर्मयुद्ध क्यों हुआ था? तो इसका जो कारण है वो था जेरूसलेम पर अधिकार के मुद्दों को लेकर के। इसमें क्या लिखना है? जेरूसलेम के अधिकार के मुद्दे को लेकर के दोनों के बीच धर्मयुद्ध हुआ था। अगला प्रश्न है, चौदह सौ तिरपन में कुस्तुनतुनिया पर किसने आधिपत्य जमाया? तो इसका सही उत्तर होगा तुर्की ने। इस पर अधिकार किसने जमा लिया था? तुर्की ने। और सातवां प्रश्न है, पुर्तगाल एवं स्पेन किस महासागर के पास अवस्थित है? तो यह जो है।
पुर्तगाल एवं स्पेन अटलांटिक महासागर के पास स्थित है। इसमें क्या हो जाएगा? अटलांटिक महासागर, ठीक है, अटलांटिक महासागर के पास ये स्थित है। अब आगे यहाँ से जो प्रश्न शुरू हो रहे हैं लघु उत्तरीय प्रश्न है, जिसका उत्तर हमें 30 से 50 शब्द के बीच में देना है। तो इसका उत्तर और आगे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी है, तो इसका उत्तर हम अगले वीडियो में लेकर के आएंगे। अगर आप अगला वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो आज का कैसा लगा।